हेलो दोस्तों, लास्ट वीडियो में हमने ये जाना था कि पेचेक यानि सैलरी मिलते ही हम ये सबसे पहले खुद को पेग करना चाहिए, लिकिन कितना? ये हम आज के वीडियो में जानेंगे. एक दिन जब ऑथर अपने घर से लौट रहे थे, तब उन्होंने एक बिलबोर्ड पर लिखा देखा, ये देखकर वो सूचने लगे कि हम एक्चली किसी कमपनी के लिए नहीं, बलकि अपने और अपनी फैमली के लिए काम कर रहे हैं. हम ऐसा सोचते हैं कि हम खुद को प्रायोरिटी में रखते हैं, बाखी सब को सेकंडरी, लेकिन क्या ये सचाई है? क्या हम जितना काम कर रहे हैं, उस इंकम को खुद के लिए सेफ भी कर पा रहे हैं? खुद को कितना पे करना है? उसके लिए थोड़ी सी कैलकुलेशन्स करन होगी, आपको सबसे पहले ये नोट करना होगा कि आपने last week में कितने घंटे काम किया, और उस से per hour कितना कंआया? और उस income से आपने कितना अपने retirement plan के लिए रखा? तो क्या अब आप पता लगा सकते हैं? कि last week आपने खुद के लिए कितने घंटे काम किया? ये बहुत आसा आईए इसकी कैल्कुलीशन देखते हैं मान ले अगर आपकी पर आवर की प्री टैक्स इंकम एप्रॉक्सिमेटली दो हजार रुपए है और आप लास्ट वीक की इंकम में से चार हजार रुपए सेपरेट रख दें तब चार हजार को दो हजार से डिवाइट करने पर आंसर आता है दो इसका मतलब आपने लास्ट वीक में खुद के लिए दो घंटे काम किया अगर इसे सिंपल तरीके से कहें तो हमें हर दिन की इंकम में से पर आवर की इंकम को सेव कर पाता है भारत में तो situation और भी खराब है हमारे यहां तो लोग एक दिन में जितना कमाया उसे उसी दिन उड़ा देते हैं दोस्तों हम रोज सुबह जल्दी उड़ते हैं अपनी family को छोड़कर काम पर जाते हैं और अपने walking hours भी compromise करते हैं यह सब हम किसी और की business को build करने के card companies के लिए तो दोस्तों आपको the automatic millionaire बनने की शुरुआत कुछ इस तरह से करनी होगी नमबर एक सबसे पहले खुद को pay करने का decision ले नमबर दो अपना retirement account open करें नमबर तीन अपनी cross income का कम से कम 10% उसमें deposit करते रहें और नमबर चार अपनी savings को automatic करें तो दोस्तों आज ही आप खुद से ये commitment करें और एक paper पर आज की date डालें कि आप अपनी income का कितना प्रतीशत save करने वाले हैं उसे note करें अब आप मेंसे कुछ लोग ये सोचेंगे कि क्या 10% enough है तब क्या होगा जब हम अपनी income का 12% या 15% save करें क्योंकि सबकी situation different होती है इसलिए author ने category wise benchmark set करें जो इस तरह से हैं जैसे कि एक गरीब इंसान जो अपना खर्चा भी नहीं उठा पा रहा है उसे अपने आपको सबसे पहले पे करने के लिए बस सोचना ही चाहिए लेकिन actual में ऐसा नहीं करना चाहिए और अपनी पूरी मंथली income को अपने खुद की और अपनी परिवार की जरुरतों के लिए बिना save के खर्च कर देना चाहिए वहीं एक middle class person को अपनी income का 5-10% सबसे खुद को पे करना चाहिए ऐसे ही एक upper middle class person को 10-15% तक और अमीरों को 15-20% तक वहीं एक ज्यादा rich person जो जल्दी retire भी हो सकता है उसे 20% या इससे ज्यादा सबसे पहले खुद को पे करना चाहिए तो दोस्तों आपको किस category में रहना है या खुद को right percentage में पे करके choose करें हो सकत जो आपको lifetime return देता रहे या आप कोई ऐसी investment के बारे में सोच रहे हैं जिससे आपको हर सार 10% का return मिलता रहे आपको जो सही लगे वो करें लेकिन याद रखे wealth building का foundation तो खुद को सबसे पहले pay करना ही है आईए आप जानते हैं कि खुद को pay की गई income को automatic कैसे बनाएं दोस्तो आप अपने आपको pay की income को चाहे retirement account में डाले या mutual fund में invest करें या उसे नया घर लेने के लिए save करें या अपना credit card debt भरने में उसे use करें इनमें से किसी भी चीज़ के लिए एक ऐसा system होना जरूरी है जिससे आपको किसी budget को follow ना करना पड़े हम सब ने life में कभी ना कभी budget बन आया है पर क्या हम उसे regularly follow कर पाए हैं दोस्तों जहातर लोग अपनी salary से saving करना चाहते हैं लेकिन उन्हें पता ही नहीं होता है कि वो saving को invest कहा करें इसके लिए दोस्तों आपको author विनोत पोटाईल की book what every Indian should know before investing जरूर पढ़ना चाहिए अगर आपको इस book की summary हिंदी में audio format मे चाहिए तो आप इसे कुकू FM पर सुन सकते हैं और वो भी हर रोज केवल एक रुपे से भी कम खर्चा करके दोस्तों कुकू FM पर non-fiction book summary की एक huge library आपको मिल जाएगी जिससे आप different topics के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं आपको बस इस video के description में दिये हुए link पर जाना है औ लेकिन दोस्तों जल्दी कीजिए क्योंकि आप में से सिर्फ पहले 250 सब्सक्राइबर्स को ही ये 50% discount मिलेगा तो अभी कुकू FM आप डाउनलोड कीजिए और बुक्स पढ़ने के बदले audiobook सुनकर अपना time, effort और money तीनों ही save कीजिए और ने बताया कि जब वो early 20s में थे तब उन्होंने सबसे पहले अपनी income का 1% सेव करने से शुरुआत की थी, फिर 3 महिने बाद उन्होंने savings को 3% तक बढ़ाया, फिर author एक दिन जिम और शू से मिले, जिनकी story पिछले वीडियोज में बताई गई थी, और उन्होंने decide कर लिया कि वो अपनी life में भी ये concept Start early, finish rich, और फिर savings को 10% और next year तक 15% तक बढ़ा दिया, आज भी author और उनकी wife अपनी income का 20% अपने retirement account के लिए save करने की कोशिश कर रहे हैं, और अब ये उनके लिए normal हो चुका है, क्योंकि वो ये काफी सालों से regularly करते आ रहे हैं, जब तक आप ये करना start नहीं करेंगे, हो सकता है आपको ये मुश्किल लगे, लेकिन पहले तीन महिने के अंदर ही आप ये काम effortlessly कर पाएंगे, आप चाहे तो एक प्रतिशा से ही start करें, क्योंकि ये छोटा सा step आपकी habits को change करेगा, और savings को automatic बनाएगा, तो दोस्तों अब आप pay yourself first का formula अपना चुके हैं, तो अब आपका next step है, एक automatic millionaire future को पाना, दोस्तों आईए अब जानते हैं कि हम अपने financial future को कैसे secure कर सकते हैं, ये बहुत ही simple है, हमें खुद से एक promise करना होगा, कि अब हम ना ही government पर, ना ही हमारे employer और ना ही हमारे family पर dependent होंगे, और खुद को retirement के बाद एक comfortable stress free lifestyle देने के लिए काम करेंगे, द इंडिया में ऐसे बहुत सारे options available हैं, जिनमें से एक है public provident fund, PPF एक government sponsored savings or retirement planning investment है, जो tax free है, ये उन individuals के लिए अच्छा है, जिनका कोई structured pension plan नहीं होता है, अभी इसमें interest rate 7.1% पर annum है, हो सकता ही कि आपको ये कम लगे, लेकिन PPF tax free है, इसलिए यहां return 10% से ज्यादा ही employee provident fund, इसमें employer और employee का compulsory contribution रहता है, जब तक employee उस organization में काम करता है, इस amount को employee withdraw नहीं कर सकता है, और ये भी tax free amount है, इसी तरह एक और plan है, guaranteed income for life, ये एक insurance come savings plan है, ये आपको lifetime के लिए regular income देगा, दोस्तों retirement हमारी life के golden years होते है, और उस retirement के लिए save करना हमें future में आने वाले पैसे क problem से बचाने में help कर सकता है, तो दोस्तों एक बात तो simple है, start saving early ताकि आप अपना retirement secure कर सके, दोस्तों pre-tax retirement plan से ही सारी wealth generate होना start होती है, फिर भी बहुत कम लोग इसको serious ली लेते हैं, जब अपने future को secure करने की बात आती है, तो ये लोग इसके लिए बिलकुल भी serious नहीं है, अगर आप भी इनमें से एक हैं, तो आप आज अपना sign up day समझेए, और अपने लिए एक retirement plan चुनिए, और उसमें enroll हो जाएए, या आप जिस company में काम कर रहे हैं, उसके website पर देख सकते हैं, या आप garment launch plans में भी enroll हो सकते हैं, बागी की बाते, to be continued, ये बाते मैंने आपको the automatic millionaire book से बताई है, जो detail में सिखाती है, कि हम अपने पैसे को कैसे manage कर सकते हैं, वो भी life को enjoy करके, तो आप ये सारी बाती सीखना चाहते हो, तो description में जाकर book खरीज सकते हो, और अगर आप इसी book पर अकला part देखना चाहते हैं, तो मुझे comment करके जरूर बताएं, दोस्तों वीडिय तो like का बटन जरूर दबा दें, और हमसे जुनने के लिए effortless GK को इंस्टरग्राम पर follow जरूर करें, और ऐसी ही काम की बातों के लिए चैनल को subscribe करें, साथ ही साथ description में दिये link से, जिरोधा या upstock से अपना dmat account open करना ना भूलें